हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज से हम लोग ms word को बिल्कुल शुरू से चलाना सीखेंगे। अगर आप ms word के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं, बिल्कुल भी जानकारी नहीं है, तो ये वीडियो आपके लिए, क्योंकि इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं ms word को ओपन करने से लेकर ms word में कौन-कौन से काम होते हैं, उस काम को ms word में कैसे किया जाता है, ये सभी को जानकारी मैं देने वाला हूँ। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि यह मेरा ms word के ऊपर क्लास वन है। क्लास वन में दोस्तों आप सीखेंगे ms word की बेसिक जानकारी, यानी कि ms word को आप ओपन कैसे कर सकते हैं अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप से। अगर आप ms word को ओपन कर लेते हैं तो उसके अंदर कौन-कौन से ऑप्शन होते हैं, उस ऑप्शन को किस नाम से जाना जाता है, ये सभी कुछ जानकारी आप लोग पार्ट वन का वीडियो यानी कि क्लास वन में आप लोग सीखेंगे। तो चलिए मैं वीडियो को शुरू करता हूँ। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, ताकि दोस्तों जब भी मेरा ms word के ऊपर क्लास टू आए तो आप तक दोस्तों पहुंचे और आप ms word का कंप्लीट कोर्स कर सकें। तो चलिए मैं वीडियो को शुरू करता हूं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं अपना डेस्कटॉप पर आ जाता हूं। डेस्कटॉप पर आने के बाद दोस्तों मैं आपको ms word को ऑन करने का तरीका, मैं तीन तरीका से मैं ms word को आपको ऑन कर कर दिखाऊंगा। तो पहला तरीका दोस्तों कि जब आप यहाँ पर सर्च बार पर क्लिक कीजिएगा, जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं सिंपल सा यह तरीका होता है, हर एक कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में यह सर्च बार मिलता है। सिंपल से इस सर्च बार पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको टाइप कर देना है W O R D. W O R D जब आप टाइप कर दी, कर दीजिएगा तो आपको ऊपर में ऑप्शन दिखाई देने लगा ms word. जैसे कि दोस्तों आप देख रहे हैं कि यहाँ पर मेरा दिखा रहा है वर्ड 2016। तो सिंपल से इस पर दोस्तों मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक कर कर दोस्तों मैं ms word को यहाँ से ओपन कर सकता हूँ, जैसा कि दोस्तों आप अभी यहाँ पर देख रहे हैं। ओपन करने के लिए एक मैसेज शो करेगा, इसको आपको सिंपल सा क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद दोस्तों ब्लैंक डॉक्यूमेंट पर क्लिक कर कर आप ms word के अंदर आ सकते हैं। यह दोस्तों मेरा ms word को ऑन करने का पहला तरीका था। अब चलिए मैं दूसरा तरीका के बारे में आपको बताता हूँ। दूसरा तरीका दोस्तों कि जब आप अपने कीबोर्ड से विंडो के साथ आर बटन को प्रेस करते हैं, चलिए मैं विंडो के साथ जब मैं आर बटन को प्रेस करता हूं तो एक रन कमांड ओपन होता है। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से दोस्तों जब आप अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में विंडो प्लस आर बटन को प्रेस कीजिएगा तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से ऑप्शन आपको दिखाई देगा, जिसमें दोस्तों आपको लिखा रहेगा ओपन। ओपन वाले बॉक्स में दोस्तों आपको टाइप करना है विन वर्ड। विन वर्ड दोस्तों W I N win W O R D यानी कि विन वर्ड जब आप टाइप करके यहाँ से ओके बटन पर क्लिक कीजिएगा, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ms word आपका यहाँ से ओपन हो जाता है। तो आप दोस्तों विंडो के साथ आर बटन को प्रेस कर कर ms word को ओपन कर सकते हैं। अब चलिए मैं एक तरीका मैं आपको और बता देता हूँ। जो तरीका आपको सिंपल लगेगा उस तरीका का आप ms word को ऑन करने में कीजिएगा।
अब जैसे दोस्तों आप मान लीजिए अगर जो आप चाहते हैं कि आपके डेस्कटॉप के टास्क बार पर ms word का आइकन यहाँ पर शो करे और आप आप सिंपल से यहाँ पर क्लिक कर कर ओपन कर लें। अगर आपके टास्क बार पर ms word का आइकन यहाँ पर नहीं है तो उसे लाने के लिए दोस्तों आपको दोबारा से सर्च बार पर क्लिक करना है। सर्च बार पर क्लिक करने के बाद आपको वर्ड टाइप करना है। ऊपर में आपको वर्ड दिखाई देगा, इस पर आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर पिन टू टास्क बार पर क्लिक कर कर आपका ms word आपके टास्क बार पर शो करने लगा। जब आपका ms word task bar पर शो करने लगेगा तो सिंपल से इस पर डबल क्लिक कर कर आप यहाँ से ओपन कर सकते हैं। यानी कि ms word को दोस्तों आप अलग अलग तरीका से ऑन कर सकते हैं। जो तरीका आपको बेस्ट लगाओ, आसान लगाओ, उस तरीका का आप यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों आपने देखा कि ms word को कुछ इस प्रकार से आप लोग ऑन कर सकते हैं। अब चलिए मैं ms word को दोबारा से मैं ऑन करता हूं। ऑन करने के बाद दोस्तों इसको मैं क्लोज करता हूं। ब्लैंक डॉक्यूमेंट पर क्लिक कर कर ms word के अंदर आ चुका हूँ। ms word के अंदर आने के बाद दोस्तों ms word में आपको काफ़ी सारा ऑप्शन दिखाई दे रहा है। दोस्तों ये सभी ऑप्शन को दोस्तों हम लोग अलग अलग नाम से जानते हैं। अब चलिए मैं ये सभी ऑप्शन के बारे में हम लोग सीखते हैं कि सभी ऑप्शन को हम लोग किस नाम से जानते हैं और इसका यूज़ दोस्तों क्या होता है। तो उसके लिए दोस्तों मैं एक पीडीएफ बनाया हूँ जिसमें दोस्तों ms word का सारा डिटेल मैं लिख लिया हूँ। तो चलिए मैं अपना एक पीडीएफ फाइल को मैं ओपन कर लेता हूँ। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं कि यहाँ पर मेरा Microsoft Word का यहाँ पर पीडीएफ ओपन हो चुका है। दोस्तों इस पीडीएफ के ही द्वारा मैं आपको ms word का जो भी टूल होता है वो सारा जानकारी मैं दूंगा। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा बना हुआ दोस्तों यहाँ पर कुछ इस प्रकार से। चलिए मैं कुछ पेज को बड़ा कर लेता हूँ ताकि आपको दिखे। जैसे कि दोस्तों मैं पेज को बड़ा कर लिया हूँ और मैं आपको बताता हूँ कि ms word क्या है। सबसे पहले दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि ms word क्या है, ms word के अंदर आप लोग कौन कौन से काम करेंगे। चलिए मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर देखिए दोस्तों लिखा हुआ है कि ms word का पूरा नाम Microsoft Word होता है। इसे माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने बनाया है। यह दोस्तों एम एस ऑफिस के अंतर्गत आता है। यानी कि ms word को दोस्तों आपको अलग से इंस्टॉल या फिर डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। आप जब एम एस ऑफिस को अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करते हैं तो ये आपका M S Word, M S Excel, M S PowerPoint जो भी एम एस ऑफिस के अंतर्गत आता है वो सारा इंस्टॉल हो जाता है। यह एक वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम है दोस्तों, जिसमें हम लोग डॉक्यूमेंट बना सकते हैं, कोई फॉर्म बना सकते हैं, रिज्यूम बना सकते हैं, लेटर लोगो डिजाइन कर सकते हैं या फिर बुक का कवर, ई बुक इत्यादि। इसके अलावा और बहुत सारा काम ms word के अंदर किया जा सकता है। अभी दोस्तों आप जो पीडीएफ आप देख रहे हैं यह मैंने ms word के अंदर ही बनाया है। यानी कि कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप ms word के अंदर भी काम कर सकते हैं। अब चलिए दोस्तों जब आप ms word को ऑन किए थे तो जैसा कि मैं आपको दोबारा से ऑन कर कर दिखा देता हूँ। यहाँ पर जैसे दोस्तों ऊपर में काफ़ी सारा ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ऊपर में दिखाई दे रहा है, नीचे में दिखाई दे रहा है, बीच में दिखाई दे रहा है। ये सभी ऑप्शन को हम लोग किस नाम से जानते हैं अब चलिए मैं आपको बता देता हूँ। दोबारा से मैं पीडीएफ को ओपन कर लेता हूँ।
तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले जो आपका ऑप्शन रहेगा यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा फाइल। इस इसको दोस्तों हम लोग फाइल मेनू से नाम से जानते हैं। जैसे दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसे हम लोग फाइल मेनू के नाम से जानते हैं। ऊपर में दोस्तों जैसे कि मैं आपको दोबारा से ms word को ओपन करके दिखा देता हूँ। ऊपर में जो आप देख रहे हैं home tab, insert tab, design tab, layout tab, इसे दोस्तों हम लोग क्या किस नाम से जानते हैं? इसे हम लोग टाइटल बार या फिर टैब बार के नाम से जानते हैं दोस्तों, जैसे कि दोस्तों आप देख रहे हैं। और हर एक टाइप के अंदर दोस्तों जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, हर एक टाइप के अंदर दोस्तों काफ़ी सारा ऑप्शन होता है। जैसे कि जब मैं जैसे कि दोस्तों जब मेरा होम टैब पर क्लिक है तो इसमें देख सकते हैं कि काफ़ी सारा ऑप्शन है दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। इस ऑप्शन को दोस्तों हम लोग टूल बार के नाम से जानते हैं, जैसा कि दोस्तों आप लोग देख रहे हैं। इसे दोस्तों टैब बार के नाम से जानते हैं, इसे हम लोग टूल बार के नाम से जानते हैं। और जो आपका जो बीच का पेज होता है दोस्तों उसे हम लोग पेज या फिर वर्क एरिया के नाम से हम लोग जानते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको इधर जब देखिएगा तो यहाँ पर आपको शो पेज और शो नंबर होता है, जैसे कि मैं आपको दोबारा से ओपन कर कर दिखा देता हूँ और अपने कुछ इसको मैं जूम कर कर आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको दिखे। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको पेज भी दिखाई देगा, आपका जो भी पेज में वर्ड टाइप रहेगा वो भी दिखाई देगा, जैसा कि दोस्तों आप अब यहाँ पर देख सकते हैं। अभी हमारे ms word में एक पेज खुला हुआ है तो यहाँ पर वन पेज दिखाई दे रहा है, हमारे पेज पर कोई वर्ड टाइप नहीं है तो यहाँ पर जीरो दिखाई दे रहा है। जब आप इधर आएगा दोस्तों तो यहाँ पर आपको ms word के अंदर जो ऑप्शन होता है जूम और जूम आउट करने का आपको यहाँ पर दिखाई देता है, जैसे कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं। इस माइनस का यूज दोस्तों आप लोग पेज को जूम आउट कर सकते हैं, यानी कि पेज को छोटा करने के लिए यूज कर सकते हैं। अब प्लस का यूज दोस्तों आप पेज को जूम इन कर सकते हैं, यानी कि पेज को बड़ा करने के लिए कर सकते हैं। अब चलिए मैं आपको इस ऑप्शन का यूज़ कर कर आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि मान लीजिए इस प्लस पर जब मैं क्लिक करता हूँ, क्लिक कर कर आपको दिखा देता हूँ। जब मैं प्लस पर क्लिक करता हूँ तो देख सकते हैं कि आपका पेज धीरे धीरे यहाँ पर बड़ा हो रहा है, जैसे कि दोस्तों आप अब यहाँ पर देख रहे हैं। जब मैं माइनस पर क्लिक करता हूँ तो आपका पेज कुछ इस प्रकार से छोटा होता है, यानी कि जूम आउट होता है। तो इसका दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप ms word के अंदर कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों ऊपर में आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर क्लोज करने का, जैसे कि दोस्तों आप अब यहाँ पर देख रहे हैं। ये ऑप्शन का यूज दोस्तों आप लोग कर सकते हैं ms word को क्लोज करने के लिए। जब आप यहाँ पर क्लिक कीजिएगा, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका ms word यहाँ पर क्लोज हो, हो जाता है, जैसे कि दोस्तों आप अब यहाँ पर देख रहे हैं। दोबारा से उस ओपन करने के लिए सिंपल से आपको डबल क्लिक करना है, आपका यहाँ पर ms word ओपन हो जाता है दोस्तों, जैसे कि दोस्तों आप लोग देख रहे हैं। इसमें दोस्तों आपको और ऑप्शन मिल रहा है, जैसे दोस्तों आप देख रहे हैं कि यहाँ पर एक आपको दिखाई दे रहा होगा रिस्टोर डाउन, इस पर जब आप क्लिक कीजिएगा तो आपका ms word का जो रहेगा पेज ओपन जो रहेगा वो यहाँ पर छोटा हो जाता है। दोबारा से जब आप उस पर क्लिक कर दीजिएगा तो आपका यहाँ पर बड़ा हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको मिनिमाइज का ऑप्शन मिलता है, जब आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपका यहाँ पर जो वर्ड ओपन रहेगा, डॉक्यूमेंट ओपन रहेगा, आपका मिनिमाइज होकर आपका टास्क बार पर यहाँ पर शो करने लगेगा।
सिंपल सा दोबारा से जब आप क्लिक कीजिएगा तो दोबारा से आपका वहीं से ओपन हो जाता है, जैसे कि दोस्तों आप लोग देख रहे हैं। तो इसका यूज दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप लोग कर सकते हैं, क्लोज करने के लिए, मिनिमाइज करने के लिए, रिस्टोर करने के लिए, पेज को बड़ा करने के लिए, पेज को छोटा करने के लिए, यानी कि ms word के अंदर कुछ इस प्रकार से दोस्तों ऑप्शन होता है, जैसे कि दोस्तों आपने इस पीडीएफ की मदद से दोस्तों आपने देखा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों ने सीखा ms word की बेसिक जानकारी। अब दोस्तों जो भी मेरा कल का वीडियो आएगा वो आएगा होम टैब के ऊपर दोस्तों, जिसमें हम लोग ms word के अंदर कुछ काम करना सीखेंगे और जो भी ms word के अंदर जो भी ऑप्शन है दोस्तों होम टैब के अंदर, वो सारा ऑप्शन के बारे में आपको बताऊंगा। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप इस वाले पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए हमारे telegram channel को ज्वाइन करना होगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। वहाँ से जाकर दोस्तों आप हम-, हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर दोस्तों यह पीडीएफ आपको मिल जाएगा, जिसे दोस्तों डाउनलोड कर कर आप अपने घर पर इसको रिवीजन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको ठीक लगा, जानकारी ठीक लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर भी कीजिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब चलिए हम लोग मिल-, मिलेंगे क्लास टू में होम टैब के बारे में सीखने के लिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।